नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel government jobs UP में और मैं आपके सामने लाई हूँ आज की कुछ अपडेट्स जिसमें है बीईओ नियुक्ति के आदेश, यूपीपीएससी नियुक्ति का रास्ता साफ, 10th board online offline telephonic मूल्यांकन, डीएल के निरस्त स्लॉट अब एक जून से मिलेंगे, TGT-PGT गलती चयन बोर्ड की लेकिन भुगत रहे हैं अभ्यर्थी। आगे की जानकारी से पहले मैं चाहूँगी आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन प्रेस कर लें, डेली की न्यूज़ अपडेट आपके पास नोटिफिकेशन मिलते रहें। साथ ही वीडियोज़ अगर पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ शेयर करें। और दोस्तों जिसने भी हमें फीडबैक दे रहे हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कमेंट बॉक्स में, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि वो हमारी जो भी फॉल्स हैं या हमारी तरफ से जो भी मिस्टेक हो रही हैं वो हमें बता रहे हैं। And thank you so much जो भी हैं जिसने भी हमें कमेंट किए हैं। दोस्तों बात करते हैं आगे की तरफ। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से चयनित 23 खंड शिक्षा अधिकारियों की नियुक्ति आदेश जारी हो गया है। उन्हें रिक्त के अनुसार अलग-अलग जिला आवंटित किया गया है। सभी को 15 दिन में कार्यभार ग्रहण करने का आदेश हुआ है। तय समय सीमा में कार्यभार न लेने पर उनकी नियुक्ति निरस्त मानी जाएगी। यूपीपीएससी के शासन के निर्देश के अनुसार 309 खंड शिक्षा अधिकारियों का चयन किया था। उनमें से अधिकांश की नियुक्ति पहले ही हो चुकी है। सत्यापन प्रक्रिया लंबित होने से 23 बीईओ के सफल होने की सूचना 19 अप्रैल 2021 को उपलब्ध कराई गई। अब उन्हें 2 साल की परीक्षा विधि के लिए नियुक्ति दी गई है। अपर शिक्षा निदेशक बेसिक सरिता तिवारी ने जारी आदेश में कहा, उनकी ओर से लोक सेवा आयोग को दी गई सूचनाओं के आधार पर शैक्षिक प्रमाण पत्र का सत्यापन होगा। यदि इनमें गड़बड़ी मिली तो नियुक्ति निरस्त कर दी जाएगी। निर्देश हैं कि चयनित 15 दिन के अंदर कार्यभार ग्रहण करें। आगे की न्यूज़ की तरफ चलते हैं। अभ्यर्थियों का दावा, एलटी कला की नियुक्ति का रास्ता साफ। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की जीआईसी एलटी ग्रेड कला शिक्षा भर्ती में एनसीटीई ने बीएफए, एमएफए अर्हता वाले अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए हरी झंडी दे दी है। एलटीजीआईसी के अभ्यर्थियों का दावा है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से एनसीटीई की हरी झंडी मिलने के बाद नियुक्ति का निर्णय लिया गया है। जल्दी आयोग को आयोग की ओर से इस बारे में सूचना निदेशालय भेज दी जाएगी। प्रतियोगी छात्र मोर्चा के विकी खान का कहना है कि एनसीटीई की हरी झंडी मिलने के बाद सत्तानवे अभ्यर्थियों को बीएफए की डिग्री के साथ बीएड नहीं है, उनकी नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। इससे पहले आयोग ने बीएफए के साथ बीएड करने वाले 138 अभ्यर्थियों को नियुक्ति 4 महीने पहले ही दिया था। आयोग की ओर से एलटी ग्रेड कला के चार सौ चौंसठ पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया था। आयोग की ओर से बीएफए के साथ बीएड अथवा बीएड के साथ बीए कला शैक्षिक अर्हता रखी गई है।
बात करते हैं स्कूलों की, जिसमें कि टेंथ का जो मूल्यांकन हो रहा है इस समय या जिनके यहाँ हो चुका है। कोरोना महामारी के कारण दसवीं का रिजल्ट इस बार परीक्षा के बजाय मिड टर्म, प्री बोर्ड और यूनिट टेस्ट के मूल्यांकन के आधार पर होना है। यदि किसी बच्चा यदि किसी कोई भी बच्चा इनमें से किसी भी मूल्यांकन में उपस्थित नहीं हुआ है तो स्कूल ऑफलाइन, ऑनलाइन या फिर वन टू वन टेलीफोनिक मूल्यांकन के आधार पर उसका रिजल्ट तैयार कर सकते हैं। स्कूलों को रिकॉर्ड के लिए दस्तावेजी साक्ष्य रखने होंगे। यह नियम उन्हीं बच्चों के लिए होगा जो स्कूल के किसी भी मूल्यांकन में शामिल नहीं हुए हैं। सीबीएसई ने स्कूलों को दसवीं के अंक तैयार करने के लिए लगातार पूछे जाने वाले प्रश्नों के उत्तर जारी किए हैं। इनका मकसद है कि स्कूलों को मूल्यांकन और अंक तैयार करने में स्पष्टता आ सके। बोर्ड ने कहा है कि कोई बच्चा आवंटित किए गए अंकों से संतुष्ट नहीं होगा तो परिस्थितियाँ अनुकूल होने पर आयोजित की जा सकने वाली परीक्षा में बैठने का अवसर रिजल्ट जारी करने के बाद पहले ही एग्ज़ाम कॉपी देखना या अंकों का सत्यापन कराना चाहेगा तो उन्हें इस बार यह सुविधा नहीं मिलेगी। इसी तरह यदि कोई छात्र शहर में नहीं है और फ़ोन से उस तक पहुँच नहीं हो पा रही है तो उससे अंक देने की जगह अनुपस्थित दिखाया जाएगा। स्कूल यदि किसी अभिभावक तक नहीं पहुँच बना पा रहा है, महामारी के कारण बच्चे ने प्री बोर्ड नहीं दिया है, तब भी अंक देने की जगह उसे अनुपस्थित ही दिखाया जाएगा। सीबीएसई की ओर से कहा गया है, पॉलिसी के आधार पर ही स्कूल अंक देंगे। सीबीएसई की ओर से जारी मूल्यांकन फार्मूले के अनुसार विद्यार्थियों के लिए प्रत्येक विषय में सौ में से बीस अंक आंतरिक मूल्यांकन के होंगे। अस्सी अंक मिड टर्म, प्री बोर्ड और यूनिट टेस्ट के आधार पर दिए जाएँगे। इनमें से भी यूनिट टेस्ट के लिए दस, मिड टर्म के लिए तीस और प्री बोर्ड के लिए चालीस प्रतिशत अंक तैयार किए गए हैं। और ये सभी जितने भी सीबीएसई बोर्ड स्कूल हैं, ये सभी के लिए जारी किए गए हैं निर्देश। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं डीएल से संबंधित। उत्तर प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू के चलते अप्रैल से मई तक के ड्राइविंग लाइसेंस के लगभग पैंतालीस हज़ार आवेदकों के निरस्त टाइम स्लॉट को एक जून से नए सिरे से जारी किया जाएगा। सबसे पहले परमानेंट और उसके बाद लर्निंग ड्राइवर लाइसेंस के आवेदकों को टाइम स्लॉट दिए जाएँगे। परिवहन विभाग के आधिकारिक सूत्रों के अनुसार तेईस अप्रैल से एक मई के बीच निरस्त हुए डीएल आवेदनों में सबसे पहले स्थायी ड्राइविंग लाइसेंस आवेदकों को बुलाया जाएगा, जिनको एक जून से अलग अलग तारीखों में मैसेज भेजने का सिलसिला शुरू होगा, जबकि लर्निंग लाइसेंस के आवेदकों के निरस्त हुए टाइम स्लॉट को तीस जून के बाद शेड्यूल किया जाएगा। लखनऊ के सहायक संभागीय परिवहन अधिकारी प्रशासन प्रशासन अखिल द्विवेदी के अनुसार तीन से पंद्रह मई व सत्रह से उनतीस मई के बीच निरस्त डीएल आवेदकों के टाइम स्लॉट को पंद्रह जून के बाद अलग अलग तारीखों में शेड्यूल किया जाएगा। ऐसे ही तेईस अप्रैल से उनतीस मई के बीच निरस्त लर्निंग डीएल आवेदकों का इंतजार करना पड़ेगा। इन्हें तीस जून के बाद अलग अलग तारीखों में बुलाया जाएगा।
जी हाँ, बात करते हैं शिक्षक भर्ती के टॉपर खा रहे हैं धक्का और प्रतीक्षा सूची जारी कर दी गई है। प्रदेश भर के साढ़े चार हज़ार से अधिक सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक और प्रवक्ता 2016 के टॉपर धक्का खा रहे हैं और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने रिक्त पदों को भरने के लिए प्रतीक्षा सूची जारी कर दी। समायोजन के लिए शिक्षक, स्कूल प्रबंधक, डीआईओएस कार्यालय, शिक्षा निदेशालय से लेकर चयन बोर्ड तक महीनों से धक्के खा रहे हैं। सौ से अधिक चयनित शिक्षकों का कहना है कि जिले में पद खाली तो हैं, पहले मुख्य सूची में चयनित उन जैसे शिक्षकों को मौका मिलना चाहिए, लेकिन उनके विषयों में संवेदनशील विचार करने की बजाय चयन बोर्ड ने रिक्त पदों के पद स्थापन की प्रतीक्षा सूची जारी कर दी, जो उनके साथ नाइंसाफ़ी है। शिक्षक भर्ती की टॉपर खा रही हैं ठोकर, यानी कि डॉक्टर रानू वर्मा ने प्रवक्ता रसायन विज्ञान की भर्ती में पहली रैंक पाई थी। चयन बोर्ड ने उनकी नियुक्ति अल्पसंख्यक स्कूल में कर दी, जो उनके अधिकार क्षेत्र में नहीं है, जिसके चलते वह कार्यभार ग्रहण नहीं कर पाई। प्रवक्ता अर्थशास्त्र पर चयनित गौरव वर्मा को शंकर विद्यालय इंटर कॉलेज प्रतापगढ़ आवंटित हुआ था, लेकिन तदर्थ शिक्षक के कार्यरत होने के कारण वह ज्वाइन नहीं कर सके। ऐसे बहुत सारी बातें सामने आ रही हैं जिससे जो चयन बोर्ड की तरफ से जो गलती हुई है उसका भुगतान में जो मेधावी छात्र हैं या मेधावी चयनित हैं उनको करना पड़ रहा है। आगे की जानकारी देखते हैं दोस्तों। दोस्तों स्कूल से ही संबंधित है। सीबीएसई ने स्कूलों के फीस समेत सभी जानकारियाँ स्कूल की वेबसाइट पर अपलोड करने का अनिवार्य कर दिया है। इसका सीधा फायदा अभिभावकों को होगा, वे समझ जाएँगे कि किस स्कूल में बच्चों का नामांकन कराना है। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, पारदर्शिता के लिए ये नियम बनाए गए हैं, बहुत सारी जानकारी हैं जो अब अपलोड करनी होंगी। प्रिंसिपल का नाम, शैक्षणिक योग्यता, दसवीं बारहवीं के पिछले तीन सालों के परीक्षा फल का विवरण, संबंधित number, school code, pin code सहित पता, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, ये बेसिक डिटेल्स जितनी भी हैं स्कूल की और स्कूल से रिलेटेड इन सब की जानकारी स्कूलों को अब सीधे सीधे अपलोड करनी होंगी। आगे बढ़ते हैं। यूपी कोविड के बाद की इलाज बीमारियाँ मुफ्त होंगी। जी हाँ, सीएम योगी के निर्देश हैं कि हर ज़िले में स्पेशल बूथ बनाए जाएँगे। प्रदेश के चिकित्सा संस्थानों एवं मेडिकल कॉलेज में भर्ती कोविड संक्रमण के बाद हुए रोगों का इलाज पूरी तरह से निःशुल्क होगा। कोविड अस्पताल बनाए गए निजी मेडिकल कॉलेज में भी शुल्क नहीं लिया जाएगा। प्रमुख सचिव आलोक कुमार ने सभी संस्थानों एवं मेडिकल कॉलेजों को निर्देश भी जारी कर दिया है को, कि कोविड घोषित किए गए किसी भी संस्थान अथवा अस्पताल में पोस्ट कोविड मरीज से शुल्क नहीं लिया जाएगा। सामान्य वार्ड में भर्ती होने वाले मरीज का इलाज निःशुल्क किया जाएगा। वहीं एक जून से अठारह से चवालीस साल वाले जो लोग हैं उनके लिए ज़िले में टीकाकरण अभियान के दौरान हर ज़िले में अभिभावक स्पेशल बूथ बनाए जाएँगे। इस संबंध में निर्देश जारी करते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि जिनके बच्चे 12 वर्ष से कम आयु के हैं उन अभिभावकों का टीकाकरण प्राथमिकता के साथ हो। इसके लिए अभिभावकों को सूचना भी जारी कर दी गई है।
कोरोना की तीसरी लहर के नियंत्रित होने तक परिषदीय स्कूलों में ऑनलाइन क्लासेस होती रहेंगी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि बताया है कि थर्ड वेव स्टार्ट होगी या जो भी आगे कोरोना का नहीं जब तक स्टॉप लगता है तब तक सारे प्रदेश में कोरोना का संक्रमण को देखते हुए इसको नियंत्रित करने तक कक्षा एक से आठ तक के स्कूलों में ऑनलाइन क्लास के ज़रिए ही पढ़ाई की जाएगी। कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर बच्चों के लिए घातक होने की आशंका के चलते बेसिक शिक्षा विभाग में ऑनलाइन क्लास के विकल्प को ही जारी रखने का योजना बनाई जा रही है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अभिभावकों के खातों का होगा सत्यापन। कोरोना काल में स्कूलों के बंद होने के कारण बच्चों के मध्याह्न भोजन की कन्वर्जन कास्ट की धनराशि अभिभावकों के बैंक खातों में भेजी जा रही है। यह खाता सही नहीं है या अब तक इसका सत्यापन किया जाएगा या नहीं हुआ है। सत्यापन होने के बाद ही खातों में पैसा भेजा जाएगा। महानिदेशक स्कूल शिक्षा ने बीएसए से अभिभावकों के बैंक खातों का सत्यापन का विवरण उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। तो जितना भी जो अभिभावक हैं, जो मिड डे मील जो एक चलता है बच्चों के लिए, उसका चूँकि स्कूल नहीं खुल रहे हैं इस संबंध में अब जो उसका पैसा है वो सीधे अभिभावकों के खातों में जाएगा। इस संबंध में कोई भी जानकारी अगर चाहिए तो आप इसकी वेबसाइट पे या स्कूल के माध्यम से पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बात करते हैं व्हाट्सएप की। बहुत सारी ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं कि ये बंद होने की कगार पर है। निजता का सम्मान पर गंभीर मामलों में बताना होगा संदेश का मूल स्रोत। केंद्र सरकार ने बुधवार को कहा कि निजता का एक हक मूलभूत अधिकार है। सरकार इसका सम्मान करती है और इसके छेड़छाड़ का कोई इरादा नहीं है। नए आईटी कानून के तहत कुछ संदेशों के मूल स्रोत का पता लगाने की ज़रूरत बेहद गंभीर अपराधों की जाँच और उन्हें रोकने के लिए है। ये ऐसे अपराध हैं जो देश की संप्रभुता या सार्वजनिक व्यवस्था से जुड़े हैं। ऐसे मामलों में संदेश के मूल स्रोत की जानकारी देनी ही होगी। Social media messaging platform WhatsApp ने नए सूचना प्रौद्योगिकी के नियम के तहत संदेश के मूल स्रोत की जानकारी देने के आदेश को यूज़र की निजता के अधिकार का हनन बताते हुए सरकार के दिशा निर्देशों का दिल्ली हाईकोर्ट में चुनौती दी है। कंपनी ने इस भारतीय संविधान के तहत नागरिक को मिले निजता के अधिकार का भी उल्लंघन बताया है। केंद्रीय आईटी मंत्रालय व्हाट्सएप की कोशिश के नियम लागू होने से रोकने का दुर्भाग्यपूर्ण प्रयास बताया। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा, Britain, America, Australia, Canada, New Zealand में सोशल मीडिया कंपनियों को अपने कामकाज में कानूनी हस्तक्षेप को अनुमति देनी पड़ती है। भारत की मांग अन्य देशों की तरफ़ से मांगी जाने वाली जानकारियों से बेहद कम है, इसलिए व्हाट्सएप का भारत का मध्यवर्ती निर्देशों का निजता का अधिकार के विपरीत दिखाने का प्रयास गलत तरीका है। प्रसाद ने कहा, भारत के कोई भी नियम किसी भी तरीके से व्हाट्सएप के सामान्य कामकाज में बाधा नहीं डालेगा, सामान्य यूजर्स पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी। आई होप आप सबको पसंद आई होगी। हमारे वीडियोस को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और आगे की जानकारी जो भी हमारे पास होगी बहुत जल्दी हम आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much, have a nice day.